Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की, Stock of The Exchange, यानी कि एक एक्सचेंज के स्टॉक को फोकस करके समझने की कोशिश करेंगे। पिछले 2 साल में इसने जो कुछ किया उससे कुछ लर्निंग देखने को मिलती है, उसके बारे में बात करेंगे। और गिरावट के टाइम पे अब अपॉर्चुनिटीज जो तैयार होंगी उनके बारे में बात करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। देखिए प्राइस एक्शन की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको देखें, समझें, सीखें। बड़े टाइम फ्रेम्स रिलायबल होते हैं और बड़े टाइम फ्रेम्स बढ़िया अपॉर्चुनिटीज आपको देते हैं। साथ के साथ गिरावट के टाइम पे निफ्टी ईटीएफ कैसे आप जमा कर सकते हो उसके बारे में काफ़ी डिटेल में चर्चा की गई है। इसको देखिए, आप समझिए, प्रैक्टिस कीजिए। आज हम चर्चा करेंगे यहाँ पे MCX यानी कि Multi Commodity Exchange की। Multi Commodity Exchange को समझने की कोशिश करेंगे। आज की डेट में आप देख रहे होंगे यार मार्केट कैपिटलाइजेशन 33,000 करोड़ हो चुका है। उधार मुक्त ये कंपनी इतने आसमानों पे कैसे पहुंच गई, जरा ये देखिए, ये लेवल देखिए, 2 साल पहले 1500 के लेवल पे था, फिर 6 महीने में करेक्शन, फिर से देखिए 1600 के लेवल पे ये जुलाई के टाइम पे, और उसके बाद स्टॉक पहुंच जाता है 1500-1600 के लेवल से ऑलमोस्ट 300% की रैली। देखिए बार बार हम एक चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं। देखिए स्टॉक छोटा हो या बड़ा, करेक्शंस उसमें आती हैं और उस करेक्शंस को आपको झेलना होता है। जैसे अभी रिसेंट करेक्शन अभी चल रही है, अगर इसमें देखा जाए तो इलेक्शन के रिजल्ट वाले दिन 30% की करेक्शन थी, जो कि आपको हो गया यार बहुत ही बड़ी करेक्शन थी, है कि नहीं है। उससे पहले अगर मैं देखूं, इस रैली से पहले जरा इस करेक्शन को देखिए, 25% की ये करेक्शन थी। उससे पहले अगर आप देखोगे यहाँ पे स्टॉक को कोविड के टाइम पर अगर आप देखोगे ये करेक्शन देखिए कितनी बड़ी थी, फोर्टी, ऑलमोस्ट 43% की। तो बड़ी बड़ी करेक्शंस होती हैं, लेकिन अब जरा फोकस करते हैं इस स्टॉक से कुछ सीखने समझने की कोशिश करते हैं। देखिए कभी भी हो स्टॉक, अगर आप नियर टू the weekly पे 200 SMA के पास अगर आपकी बाइंग है, अपॉर्चुनिटी तैयार हो रही है, चाहे वो यहाँ पे हो चाहे वो यहाँ पे हो, तो अपॉर्चुनिटी मैं कहूँगा चाहे वो यहाँ कहीं पे हो, तो आपको बढ़िया बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर फोकस रखोगे तो बढ़िया अपॉर्चुनिटी तैयार होगी, चाहे वो यहाँ कहीं पे हो। अब होता क्या है, हम दूरी पे खरीदते हैं। मान लो हम इसको यहाँ पे खरीद रहे हैं, 68 था हमारे पास, लॉस का कोई भी लॉस को अगर हम बात करें यहाँ पे कि लॉस को रोकने का तरीका नहीं होता कि कब हम बाहर निकल पाए, तो वो तरीका हमारे पास नहीं होता जब हम आसमानों पे बाइंग करते हैं। लेकिन जब हम, जैसे आपने यहाँ पे एंट्री ली, आपको पता है ये आपका स्टॉप लॉस, यहाँ पे एंट्री ली आपको पता है ये आपका स्टॉप लॉस है, यहाँ कहीं एंट्री ली आपको पता है ये आपका रिस्क है।
यहाँ कहीं एंट्री ले रहे हो, आपको पता है ये आपका रिस्क है। तो हमेशा रिस्क को इंपॉर्टेंट तरीके से समझना है और उसके बेसिस पर आगे बढ़ना है। मैं इसकी चर्चा आज क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप इस स्टॉक को देखो वीकली चार्ट पे, अगर इसके R S I, M A C D को देखो, इवन इस लो को देखिए, वन टू थ्री, तीन तीन लो पॉइंट इसने बनाए और आपको दिखेगा डाइवर्जेंस, एक पॉजिटिविटी, क्योंकि अभी रिसेंट करेक्शन में आपको देखने को मिलेगा पॉजिटिविटी। अगर आप इन लोज को देखोगे तो यहाँ पे भी आपको डाइवर्जेंस और यहाँ पे ये मोमेंटम में आया और फिर से उसके बाद एक करेक्शन दी और उसके बाद फिर पॉजिटिविटी आपको देखने को मिली। तो यानी कि कितना पेशेंस मार्केट में चाहिए होता है। इवन यहाँ पे अगर किसी ने एंट्री लिया होगा, ये नवंबर है और ये जुलाई है, तो ऑलमोस्ट सात आठ महीने का कंसोलिडेशन उसने झेला। ये नहीं कि बहुत नीचे फॉल हुआ मार्केट में, नहीं, लेकिन वो कंसोलिडेशन झेलना और प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो यहाँ एंट्री लिया पंद्रह सौ के आसपास, तो उसने जो स्टॉप लॉस उसका अगर लास्ट स्विंग लो के नीचे लगा लगता है तो ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड पॉइंट के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। देखिए फोर हंड्रेड, थ्री फिफ्टी पॉइंट या फोर हंड्रेड पॉइंट या थ्री फिफ्टी पॉइंट के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। और अगर रिस्क मैनेज्ड नहीं है, क्योंकि रिस्क ज़्यादा दिख रहा है, तो हमेशा क्या करना है, पोजीशन के साइज को कम करके मैनेज करना है। अगर किसी ने यहाँ पे सोलह सौ पे एंट्री लिया, उसका रिस्क आप देखिए यहाँ पे कितना है, ऑलमोस्ट थर्टीन हंड्रेड के आसपास है, तो सीधे दिख रहा है भाई तीन सौ पॉइंट का रिस्क है। तो हमेशा मैनेज क्या करना है रिस्क को, पोजीशन के साइज को कम करके जब आप बड़े टाइम फ्रेम में। अब इस जोन को हम देखें, अगर आप ध्यान से देना, समझने की कोशिश करना, ये देखिए ये जोन नवंबर छब्बीस दो हज़ार बाईस, यानी कि आज से ठीक दो साल पहले का ये वीडियो, चीज़ें स्टार्ट हो रही थी, बेस के बारे में हम चर्चा कर रहे थे, और उस टाइम का ये स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर आप देखोगे तो मात्र आठ हजार करोड़ था। अब ध्यान देने वाली बात यह कि एक और चीज आपको देखो, देखिए बड़ी बड़ी रैलीज अगर आपको देखने को मिलेगी ना, अच्छे स्टॉक्स मिड कैप और स्मॉल कैप से निकल के आते हैं जो कि आपको कई गुना वाला रिटर्न देते हैं। जब लार्ज कैप से आपकी उम्मीदें होती हैं तो उससे मैं आपको कहता हूं आप उससे उम्मीद क्या कीजिए, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट और ज़्यादा से ज़्यादा पचास परसेंट के आसपास स्टार्टिंग के टाइम पे, कम टाइम में। लेकिन उम्मीद अगर किसी से होती है कि वो बढ़िया कंसोलिडेशन के बाद रैली देगा तो वो स्मॉल कैप और मिड कैप से होती है। अब होता क्या है, स्मॉल कैप और मिड कैप से उम्मीद जब आप ज़्यादा लगाते हो तो उसमें रिस्क भी उसी हिसाब से होता है। रिस्क उसी हिसाब से अगर आप रिसेंट पिछले एक महीने की करेक्शन देखोगे, निफ्टी आठ परसेंट के आसपास नीचे गिरा, आठ साढ़े आठ परसेंट के आसपास, लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक्स पच्चीस तीस परसेंट नीचे गिर चुके हैं। तो ये जो है एक एस्पेक्ट से भी आप सोचिए। अब इसी स्टॉक को आप देखिए, जब रिजल्ट के टाइम पे अगर इसी की करेक्शन को आप देखोगे तो ये बत्तीस परसेंट नीचे आ चुका था। आपको क्या यार ये तो भाई डर का माहौल है, डर का माहौल होता है, आपको यही समझना है। देखिए और यहाँ पे कंसोलिडेशन, उसके बाद बढ़िया रैली आपको देखने को मिली और रिटर्न देखिए, जब ये डर का माहौल है तो साथ के साथ अगर मैं पंद्रह सौ के लेवल के आसपास से देखूँ, आपको क्या ये तो साढ़े तीन सौ परसेंट की रैली भी इसने दी है। बट हमेशा समझना क्या है कि आप कहाँ पे एंट्री ले रहे हो, कब एंट्री ले रहे हो, रिस्क क्या है। अगर कोई यहाँ पे अगर एंट्री लेगा और अगर ये थोड़ा बहुत भी करेक्ट होता है, मान के चलते हैं अगर ये थोड़ा बहुत करेक्ट होता है और ये अभी इसका प्राइस है सिक्सटी फोर हंड्रेड एटी, किसी ने इसमें सिक्सटी फाइव हंड्रेड पे एंट्री ली, अब अगर आप इस बेसिस पे इस जड़ को देखोगे तो आपको लगेगा यार ये बहुत दूर है, है ना। अब इस बेसिस पे एंट्री ली और ये आता है यहाँ से गिर के अपने ट्वेंटी ई एम ए तक, जो कि अपने आप में बारह सौ पॉइंट दूर है। करेक्शन है ट्वेंटी ई एम ए के आसपास तक प्राइस आता है, हमेशा अक्सर कोशिश करता है इसके पास आने की। तो ये कितना है, बारह सौ पॉइंट दूर। अगर कोई यहाँ पे एंट्री ले रहा है और उसका प्रॉपर रिस्क नहीं मैनेज है, वो अपने आप को डरा हुआ महसूस करेगा और एकदम यहाँ से निकलने की कोशिश करेगा बड़ा लॉस लेके। और अगर थोड़ा और नीचे की अगर बात करें यहाँ पे तो पैंतीस परसेंट के करेक्शन में अगर देखा जाए तो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड पॉइंट ये नीचे है। ट्वेंटी एम ए और फिफ्टी एम ए यही तो है। और टू हंड्रेड एस एम एस अगर आप दूरी देखोगे तो भैया तैंतालीस फोर्टी थ्री हंड्रेड पॉइंट दूर ये टू हंड्रेड एस एम एस है। तो इसीलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ कि जो बेस्ट अपॉर्चुनिटीज तैयार होती हैं वो टू हंड्रेड एस एम ए के आसपास, वीकली पे, डेली पे, इवन अगर आप यहाँ पे देखो, अगर इस करंट ये इलेक्शन के टाइम वाले रिजेक्शन को अगर आप देखोगे तो वीकली पे ना सही लेकिन डेली पे ये पास देखने को मिलेगा, तब भी आपका कंट्रोल्ड है, है कि नहीं ये चीज़ है। तो यहाँ पे आपको दिखेगा यार किस तरीके से सिचुएशन बन रही है, क्या ये पॉजिटिव सिचुएशन है या नहीं है। जंप हुआ है यहाँ पे देखिए, उसके बाद नीचे गया, वापस आया, कंसोलिडेशन है, ब्रेकआउट, पुल बैक, तो यहाँ कहीं एंट्री बनेगी तो ये स्टॉप लॉस होगा, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटीज। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जरूर है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और इस चीज़ की चर्चा इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि मार्केट में चल रही है करेक्शन, मार्केट में चल रही है करेक्शन। एक महीने में पहली बार जो है पिछले कई महीनों बाद इस एक महीने में एक बढ़िया से एक हेल्दी करेक्शन आई है। देखिए आप देख सकते हो ये अक्टूबर, ये है आपका अक्टूबर वाले से जो अभी वीक स्टार्ट हुआ है वो वाला वीक, और अगर मैं ऑल टाइम हाई से देखूँ इसका तो आज की ये लो को देखते हुए ये करेक्शन एट परसेंट से ज़्यादा हो चुकी है। अगर ये यहाँ पे फिफ्टी एम ए तक भी आती है तो ये बारह परसेंट के आसपास की करेक्शन हो जाएगी, बारह परसेंट के आसपास की करेक्शन। अगर इसी महीने में ये नीचे तक यहाँ पे आता है तो बढ़िया मैं कहूँगा। तो अब ये करेक्शंस का फायदा लेने के लिए देखिए एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपके सामने बता रखा, बना रखा है ईटीएफ का, कि करेक्शंस के दौरान कैसे आप ईटीएफ का यूज कर सकते हो। देखिए निफ्टी सात परसेंट फॉल, ईटीएफ टाइम, देखिए एक्युमुलेशन ईटीएफ का। अब ईटीएफ का फायदा क्या होता है, देखिए ईटीएफ को बहुत फायदा होता है अगर आप ऑप्शन सेलिंग की दुनिया में काम करते हो तो ईटीएफ आपके मार्जिन का काम करता है, तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है। गिरता रहे तो सस्ते में ईटीएफ मिल जाए तो और मजा आ जाए। तो फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ कि एमसीएक्स के शेयर से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, समझा होगा। और अगर आप पुराना ये वीडियो देखें Stock of The Exchange को, तो आपको मैं कहूँगा बहुत इंपॉर्टेंट कंसोलिडेशन का टाइम, इसको देखें, समझें, सीखें, प्रैक्टिस जरूर करें। बाकी जैसे वीकेंड का टाइम आपके पास है, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस, क्योंकि अभी पिछले एक महीने का जो डेटा है वो करेक्शन वाला डेटा है। तो इस टाइम पे जो प्रैक्टिस जब आप करोगे तो एक अलग लेवल की अंडरस्टैंडिंग आपको मिलेगी कि कैसे स्टॉक्स गिर रहे हैं, वो एक नई अपॉर्चुनिटी आपको सीखने को मिलेगी, नई चीजें सीखने को मिलेगी। तो प्रैक्टिस जरूर करें। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और रिस्क मैनेजमेंट के बारे में, लर्निंग के बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करते रहें। Thank you, thank you for watching the video.